हेलो एवरीवन, आज हम गिट्स की एक और रेसिपी ट्राई करेंगे। तो आज मैं ट्राई करने जा रही हूँ गिट्स का instant vada maker. So without wasting any time let's get started. यहाँ मैंने इसका छोटा वाला पैक लिया है जिससे 25 वड़ा बनके तैयार होंगे। सारे मेज़रमेंट पैकेट के पीछे गिवन है और इसमें एक पैकेट निकला है जिसे हमने एक बड़े बाउल में निकाल लिया। दिए गए मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग हम इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे जिससे कि कोई लम्स ना रहें। और इसमें टाइम भी पीछे मेंशन है तो उसी टाइम के अनुसार हमने इसे ढक के रख दिया है। अब एक कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे और इसे चम्मच की मदद से इसके वड़े बनाएंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो इसमें मेंशन था 25 वड़ा बन के तैयार होंगे, तो मेरे टोटल 21 बन के ही तैयार हुए हैं। इसी तरह से हम सारे वड़े जो है बना लेंगे। सारे इंस्ट्रक्शन को हमें फॉलो करते हुए इस रेसिपी को बनाना है। तो एकदम इंस्टेंट और क्विक रेसिपी है, तो इसे ट्राई करने में कोई ज़्यादा तकलीफ़ भी नहीं होती। तो ये देखिए हमने सारे वड़े जो है बना लिए हैं। थोड़ा इसे 3 से 4 मिनट के लिए रखना था, फिर इसे ठंडे पानी में हमें डाल देना है। और मेंशन करा है उन्होंने टाइम कि कितनी देर के लिए पानी में रखना है, उसी के अनुसार हमने इसे पानी में रखा और इसे अब हमने एक बाउल में निकाल लिया। अब इस पे जो है हम स्वीट एंड कर्ड डालेंगे। तो मैंने दही में चीनी डाल के रखी थी, उसे इस पे पूरे अच्छे से कोट कर दिया और इसे अभी हम ढक के रख देंगे। अब जितना टाइम मेंशन था मैंने इस पे ढक के रखा। अब इसकी सर्विंग करते हैं। तो यहाँ मैंने वड़े को जो है प्लेट में निकाल लिया, इसमें थोड़ा सा दही डाला, ये मीठा दही है। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले, तो जिसमें मैंने नमक डाला। अब थोड़ी सी इसमें मैं डालूंगी लाल मिर्च और थोड़ा सा इसमें गरम मसाला। और इवन आपको वड़ा बनाते समय भी इसमें जीरा या कुछ भी नहीं डालना, उसमें मेंशन है सब कुछ, वही हमें उसमें फॉलो करना है। अब थोड़ी सी मैं इसमें मीठी चटनी डाल रही हूँ इमली की, वो डाल दी। अब इसे अब थोड़े से धनिया से हम सजा देंगे और हमारे वड़ा एकदम तैयार है। तो एकदम इंस्टेंट और क्विक रेसिपी है और अच्छी है टेस्ट वाइज भी। So you can try this. So अगर रेसिपी अच्छी लगे तो जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, टिल then bye bye, enjoy.